हमारी प्यारी पृथ्वी हमारे सौरमंडल का एक ऐसा ग्रह है जिसमें जीवन पाया जाता है। अगर हम बात करें पृथ्वी के इतिहास की तो आज से लगभग सौ मिलियन साल पहले इस धरती पर इंसानों का कोई नामो निशान नहीं था और धरती पर पाए जाते थे कुछ ऐसे जीव जिनकी लंबाई लगभग दस मीटर और चौड़ाई चार से पाँच मीटर होती थी और इनका जबड़ा इतना ताकतवर है किसी भी जीव की हड्डियों का पल भर में चकनाचूर बन सकता था। इन जीवों ने पृथ्वी पर दो सौ मिलियन से ज्यादा वर्षों तक राज किया और एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि ये सारे जीव पृथ्वी से गायब हो गए। जी हाँ, मैं बात करने लग रहा हूँ dinosaur के बारे में। इतने सारे dinosaur अचानक से ही पृथ्वी से गायब कैसे हो गए? dinosaur के मरने के बाद इंसान कितने वर्षों के बाद जन्मा? तो आइए जानते हैं कुछ ऐसे ही रोचक सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में। तो आइए दोस्तों, कहानी की शुरुआत करते हैं शुरू से। साइंटिस्ट का मानना है कि पहला dinosaur आज से लगभग दो सौ से ढाई सौ मिलियन साल पहले जन्मा होगा, क्योंकि साइंटिस्ट को सबसे पुराना dinosaur फॉसिल लगभग दो सौ तीस मिलियन साल पुराना मिला है, जो अफ्रीका में पाया गया था। आज से लगभग दो सौ तीस मिलियन साल पहले धरती का हाल कुछ ऐसा नहीं था। जो आज हम सभी कॉन्टिनेंट को देखते हैं वो पहले मिक्स थे और उस मेगा कॉन्टिनेंट का नाम साइंटिस्ट ने रखा है पेंजिया। फिर समय के साथ ये कॉन्टिनेंट आपस में ब्रेक होने लगे और अलग अलग हो गए। जो dinosaur आज से लगभग दो सौ तीस मिलियन साल पहले एग्जिस्ट करते थे उनकी लंबाई लगभग दो मीटर होती थी। फॉर एग्जाम्पल इओ रैप्टर, और इसी dinosaur को सभी dinosaur का एंसिस्टर माना जाता है। इस वक्त धरती का टेम्परेचर बहुत ज्यादा ठंडा था और धरती की प्लेट्स में मूवमेंट्स के चलते बहुत सारे ज्वालामुखी फटे और बहुत तेजी से क्लाइमेट चेंज हुआ। जो और प्रकार के जीव धरती पर एग्जिस्ट करते थे वो सभी extinct हो गए। वो ठंड में रहने वाले जीव थे जो क्लाइमेट चेंज को सह नहीं पाए और extinct हो गए। यहाँ पे कहानी में एक ट्विस्ट आता है। dinosaur और कुछ विशेष प्रकार के जीव इस टेम्परेचर को सह गए, जैसे dinosaur, क्रोकोडाइल्स, टर्टल और मैमल। ये जीव dinosaur के कंपैरिजन में इतने कमजोर थे कि dinosaur के आगे इनकी क्या चलती। और ये विशेष प्रकार के जीव जमीन के अंदर और पानी के अंदर रहते थे और धरती पर राज चला डायनासोर्स का लगभग एक सौ सत्तर मिलियन साल तक। ये पीरियड डायनासोर्स के लिए बहुत अच्छा रहा। पर आज से लगभग छियासठ मिलियन साल पहले कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरी dinosaur की प्रजाति को धरती से extinct कर दिया। असल में क्या हुआ कि एक दस से पंद्रह किलोमीटर का asteroid धरती से टकरा गया, जिसकी स्पीड लगभग तीस किलोमीटर पर सेकंड थी, जो किसी जेट एयरप्लेन से कंपैरिजन किया जाए तो उससे डेढ़ सौ गुना ज्यादा है। जो आज के मैप के अनुसार देखा जाए तो पृथ्वी पर मैक्सिको के यूलाटांग पेनिनसुला पे गिरा था। इससे इतनी एनर्जी निकली कि जहां पर asteroid गिरा था उससे एक सौ अस्सी किलोमीटर के दायरे में एक बड़ा सा गड्ढा बन गया और इससे पृथ्वी पर उपस्थित सभी dinosaur extinct हो गए।
इस asteroid के गिरने से इतनी एनर्जी क्रिएट हुई थी कि अगर आप इसको नागासाकी और हिरोशिमा पे गिराए एटम बमों से कंपेयर करें तो उससे एक बिलियन गुना ज्यादा एनर्जी इससे क्रिएट हुई थी। अगर सही मायनों में देखा जाए तो सभी dinosaur extinct नहीं हुए थे। अगर हम कुछ एक्सपेंशन को इग्नोर कर दे तो जिसका वेट पच्चीस किलोग्राम से ज्यादा है वह कोई भी dinosaur बच नहीं पाया, और कुछ छोटे dinosaur बच गए और कुछ मैमल्स बच गए और एक बचे फ्लाइंग डायनासोर्स जो एवोल्यूशन के चलते चिड़िया बन गए। जी हाँ, आप सही सुन रहे हो, जो आज आप चिड़िया देखते हो वो फ्लाइंग dinosaur के एंसेस्टर्स हैं। और मैमल्स में एवोल्यूशन के चलते कई नए प्रकार के जीवों का जन्म हुआ जो धरती पर अपना कब्जा जमा सकते थे। पर आज से लगभग तीन लाख साल पहले जन्म हुआ इंसानों का। आप सभी को ये पता होगा कि हम सभी ह्यूमंस के एंसेस्टर्स हैं बंदर। तो बंदरों में एवोल्यूशन के चलते जन्म हुआ इंसानों का आज से लगभग तीन लाख साल पहले। इन्हीं कुछ कारणों के चलते कहा जाता है कि एवोल्यूशन में बहुत ज्यादा ताकत होती है। देखिए हम इंसानों ने तीन लाख सालों में कितनी तरक्की की है। और ये थी dinosaur की कहानी कि किस तरीके से वो जन्मे और किस तरीके से वो extinct हो गए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बने आ रहे बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और अपने फैमिली मेंबर्स के साथ ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल सके। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में कुछ नया लेके।